हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel technical India SMMK में। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे UP Scholarship के बारे में। जी हाँ दोस्तों, मेरे पास काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स कमेंट्स करके क्वेश्चंस कर रहे हैं। क्वेश्चंस ये कि सर UP Scholarship के ऑनलाइन फॉर्म में हम किस तरह से करेक्शन कर सकते हैं, जो करेक्शन है वो कब से स्टार्ट होगा, प्लस UP Scholarship का जो प्रॉपर स्टेटस है वो कब तक आएगा। तो आज की इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल में इसी के बारे में बात करेंगे। आपको बताएंगे कि जो आप लोग करेक्शन है वो कब से कर सकते हैं, प्लस आपका जो स्टेटस है, प्लस जो scholarship का पोर्टल है वो कब तक ओपन होने वाला है, यानी कि दोबारा से रजिस्ट्रेशन कब तक स्टार्ट हो सकते हैं। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग चैनल पे न्यू हैं तो इस रेड आइकन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और इस बेल आइकन को दबा लीजिए। उससे फायदा ये होगा नेक्स्ट टाइम जब भी हम वीडियो अपलोड करेंगे तो आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी सबसे पहले। सो फ्रेंड्स, चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, पहले मैं आपको बता दूं कि आप लोग अपनी UP Scholarship की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन कहां से ले सकते हैं। उसके बाद हम बात करेंगे जो पोर्टल है वो कब तक खुलेगा, प्लस जो आप लोग करेक्शन है वो कब से कर सकते हैं अपने फॉर्म में। तो सबसे पहले सिंपली आपको अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है और वहाँ पे आपको सर्च कर लेना है सरकारी जॉब फाइन डॉट कॉम। इसका जो लिंक है वो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन दे दूँगा, आप लोग वहाँ से भी जा सकते हैं और डायरेक्ट क्रोम ब्राउज़र पर भी सर्च कर सकते हैं सरकारी जॉब फाइन डॉट कॉम। उसके बाद आपको यहाँ पे सिंपली नीचे आना है। जैसे ही आप यहाँ पर नीचे आएंगे तो यहाँ पे आप लोग UP Scholarship ऑनलाइन फॉर्म के एक ऑप्शन देख सकते हैं, आपको सिंपली उस पर क्लिक करना है। जैसे ही उस पर क्लिक करेंगे आप एक न्यू पेज पर आ जाएंगे जहाँ पे आप लोग सात से आठ लिंक्स देख सकते हैं। यहाँ पे आप लोग UP Scholarship का फॉर्म, प्री मैट्रिक का, पोस्ट मैट्रिक का, प्लस अदर देन इंटर का जो फॉर्म है वो लॉगिन करके अपना फॉर्म का स्टेटस चेक कर सकते हैं जैसे लिंक जनरेट हो जाता है। प्लस यहाँ से आप लोग अपने फॉर्म में करेक्शन भी कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, चलिए अब चलते हैं न्यूज़ की तरफ। आपको बताते हैं कि जो करेक्शन है वो कब से स्टार्ट होगा, प्लस जो पोर्टल है वो दोबारा से ओपन हो सकता है या नहीं, प्लस जो स्टेटस है वो कब से आप लोग अपना देख सकते हैं। तो चलिए चलते हैं अपडेट की तरफ। सो गाइस देखिए, यहाँ पर मैंने आपको ये न्यूज़ अपनी प्रीवियस वीडियो में बताई थी, जिसमें मैंने बताया था कि वेबसाइट बंद हो गई है, पचास हज़ार छात्र छात्राएं फॉर्म ही नहीं फिल कर पाए हैं अपना scholarship का। और ये जो न्यूज़ थी ये प्रतापगढ़ की न्यूज़ थी, ठीक है, यानी कि सिर्फ ये एक डिस्ट्रिक्ट की न्यूज़ थी और ऐसे ही बहुत सारे ऐसे डिस्ट्रिक्ट हैं जिसमें हज़ारों छात्र फॉर्म फिल नहीं कर पाए। तो पहले हम बात कर लेते हैं कि जो आपका करेक्शन है वो कब से स्टार्ट होगा, ठीक है, यानी कब तक आप लोग अपने फॉर्म में करेक्शन कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप लोग ये न्यूज़ पढ़ सकते हैं। ख़ास बात यह है कि ऑनलाइन आवेदन की त्रुटियों को 20 दिसंबर तक सही किया जा सकता था, लेकिन विभाग की वेबसाइट बंद हो जाने से एक तरफ ऑनलाइन आवेदन न कर पाने वाले हज़ारों छात्र छात्राओं की परेशानी बढ़ गई है। यानी कि 20 दिसंबर तक जो करेक्शन था वो होना था, यानी कि 20 दिसंबर तक आपका जो पोर्टल है वो खुल जाएगा और आप लोग अपने फॉर्म करेक्शन करके उसे सबमिट भी कर सकेंगे, ठीक है, जैसा कि इस न्यूज़ में दे रखा है। मगर जैसा कि आपको पता है UP Scholarship का जो वेबसाइट है, जो उस प्रोस्पेक्टस आता है उसके अकॉर्डिंग कभी भी नहीं चलता, हमेशा हर बार लेट हो जाता है। पिछले साल भी दिसंबर का कह के जनवरी में पोर्टल ओपन हुआ था, तो मोस्ट प्रोबेबली चांसेस हैं कि दिसंबर में इस बार ओपन हो जाए। मगर अगर डिले होता है तो हो सकता है कि ये आपका जनवरी भी स्टार्ट हो सकता है, यानी कि जनवरी फर्स्ट वीक या सेकंड वीक में आपका जो पोर्टल है वो ओपन होगा। मगर इस न्यूज़ के अकॉर्डिंग जो करेक्शन है वो 20 दिसंबर तक होना है, ठीक है। और जो स्टेटस है आपका वो करेक्शन से दो से तीन दिन पहले आ जाएगा, क्योंकि बिना करेक्शन बिना स्टेटस के आप लोग अपने फॉर्म में करेक्शन भी नहीं कर सकते। जिनको पता है कि हमने भाई ये गलतियाँ करी हैं फॉर्म फिल करते समय, सिर्फ वही छात्र अपना फॉर्म में करेक्शन कर पाएंगे। तो करेक्शन से पहले आपका स्टेटस आ जाएगा, मोस्ट प्रोबेबली चांसेस यही हैं। अब बात आती है कि जो पोर्टल है वो आपका ओपन होगा या नहीं। तो देखिए मोस्टली जो स्टूडेंट्स हैं वो लगातार कमेंट्स कर रहे हैं कि सर पोर्टल खुलना चाहिए, क्योंकि हज़ारों छात्र वंचित हो गए हैं scholarship से अगर फॉर्म जो पोर्टल है वो नहीं खुलता। और जैसा कि इस न्यूज़ में भी आप लोग देख सकते हैं कि सिर्फ प्रतापगढ़ के ही पचास हज़ार छात्र छात्राएँ ऐसे हैं जिन्होंने फॉर्म फिल नहीं किया। और अगर हम बात करें पूरे यूपी यूपी की सभी डिस्ट्रिक्ट्स की, चाहे वो बिजनौर हो या फिर प्रतापगढ़ हो, इलाहाबाद हो, अलीगढ़, मेरठ, जितने भी डिस्ट्रिक्ट हैं, अगर इनमें छात्रों की काउंटिंग होगी तो लाखों में छात्र बैठेंगे जिन्होंने अभी तक फॉर्म फिल नहीं किया। तो मे बी जो एडमिशन प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाने के बाद एक बार और पोर्टल ओपन हो सकता है। अब कब ओपन होगा, या तो वो नवंबर एंड में भी सुन रहे थे कि भाई बीस पच्चीस से तीस नवंबर तक पोर्टल खुल सकता है या फिर दिसंबर फर्स्ट वीक में खुल सकता है। इस पर अभी कोई ऑफिशियली अपडेट नहीं आई, मगर खुलने के चांसेस हैं। आप लोग लगातार ट्विटर पे ट्वीट करते रहिए और अगर किसी भी तरह की कोई भी अपडेट आती है तो मैं आपको वीडियो के माध्यम से अपडेट कर दूंगा। सो गाइस आज की इस वीडियो में इतना ही, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिएगा, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दिएगा। Thank you friends, have a nice day.